What's up everyone, welcome back to the channel तो cash flow statement में अब हम लोग आ चुके हैं investing और financing activities की तरफ कल मैंने आप लोग को operating activity वाला part कराया था अभी हम आगे बढ़ेंगे और इस week का आपको target पता है कि retirement आपको पूरा करना है और cash flow statement पूरा करना है हम in term 2 तो चलिए शुरू करते हैं आज हम लोग अब आगे cash flow को और देखते हैं आज हम क्या पढ़ने बाले हैं let's begin चलिए शुरू करते हैं हम investing activity के साथ तो heading डालेंगे यहाप पूरा heading डालते हैं cash flow from investing activity आज हम investing activity को सीख रहे हैं operating मैंने आपको सीखा दी investing को हम सीख रहे हैं यह वाला part सबसे important है इसमें सबसे ज़्यादा number करते हैं अब investing activity में आपके mainly दो चीज़े आती हैं सर दो चीज़े कौन-कौन सी आती हैं एक आपके fixed assets और एक आपकी non current investments ठीक है तो fixed assets में basically क्या होता है fixed assets में आपको बताए कि अगर आपने fixed assets बेचा for example कोई machinery, कोई land, कुछ furniture आपने बेचा तो पैसा आएगा तो sale से क्या होता है? inflow होता है अगर आपने खरीदा asset खरीदा तो उससे क्या होता है? outflow होता है outflow मतलब पैसा जा रहा है तो fixed assets में sale purchase आ सकता है इसके अंदर sale of asset, purchase of asset investments की बात करें तो इसी तरही के से investment भी या आप खरीद सकते हो या बेच सकते हो आपने अगर खरीदी non current investments तो पैसा गया outflow और अगर आपने sale करी तो पैसा आया inflow इसके बाद क्या होता है सर अगर आपने पैसा invest करा वाए बतलब आपने कहीं पैसा लगाया हुआ है कहीं किसी share में या कहीं पर invest करा वाए आपने पैसा तो वहाँ से आपको दो चीज़े receive भी होती है एक तो interest received और एक dividend received एक interest received होगा और एक dividend received होगा तो आपके पास अगर देखा जाए तो ये 6 parts है ठीक है जो आपको कहाँ देखने को मिलेंगे investing activity वो देखने में मिलेंगे सबसे पहले fixed assets की sale purchase of fixed assets बेचा तो पैसा आया inflow खरीता तो पैसा गया outflow जहाँ पर भी outflow है वो आप minus में दिखाते हो ठीक है non grant investment खरीदी तो पैसा गया minus में आ जाएगा बेचा तो पैसा आया यहाँ पर भी पैसा आया यहाँ पर भी पैसा आया यह inflow ठीक है जी तो basically यह हमारे पास investing activity में चीज़े आती है अब investing activity में जो सबसे important होता है वो आता है preparation of accounts preparation of accounts हमें कौन सा account बनाना है बेटाजी इसके अंदर आसब का account कैसे बनता है बहुत simple है याद रखेंगे कि asset का क्या nature होता है सबसे पहले तो आप asset का nature देखो कि asset debit में increase होता है और credit में decrease होता है यह आपको पता होना चाहिए मैंने 11 से भी जो बच्चे पढ़ रहा है तो मेरा clear वाला rule जानते है Capital, Liability, Expenses, Assets, Revenue तो basically asset का nature debit में increase होना होता है और credit में decrease होना होता है ठीक है न? तो अब यहाँ पे क्या होता है कि आपको asset का count बनाना है तो सबसे पहल तो आप यहाँ पे opening balance लिखते हो कि आपका asset शुरू में कितना दिया हुआ है to balance brought down यहाँ पे आप लिखते हो by balance carried down उसका closing balance की साल के last में आपको कितने का asset given है ठीक है यहाँ opening balance लिखना यहाँ पे closing balance लिखना ओके हो गया अभी asset पुरे साल में use होगा तो depreciate तो होगा value तो कम होगी ना उसकी कोई भी asset लो मैं यह camera यूज कर रहा हूँ video shoot करने के लिए इसकी value भी कम हो रही है तो depreciate तो 100% होता है कोई भी asset हो कम होना तो इधर लिखना है तो हम यहाँ पे लिखते है depreciation by depreciation जो भी इसका current year का depreciation लगा है ठीक है उसके बाद अगर आपने कोई asset बेच दिया तो पैसा मिलेगा पैसा मिलेगा तो इधर आ जाता है by bank यह आपके पास sale है ठीक है और अगर इसको बेचने पे loss हुआ तो वो भी यहाँ पे हम लिखते है by statement of P&L statement of profit and loss यह है loss यह भी इधर आ जाता है ठीक है जी तो यह सब आपको given होता है यूजवली कि asset इतने का भी का opening, balance, closing, balance, depreciation तो हमारे पास यहाँ पे एक figure निकल के आती है balance में उसको हम क्या बोलते है यहाँ पे अगर value निकल आए तो यह निकला हमारे पास purchase यह आपके पास purchase of asset निकल आता है आपको usually यही निकालना होता है purchase यह आपको balance में निकलना है यह निकलेगा कैसे इन सब का total करो उसमें से यह minus करो यह आजाएगा आपके बास balance में purchase तो यह आपको cash flow statement में पता होना चाहिए कि asset account जब आप बनाऊगे तो यह usually sale बताएगा तो purchase निकाले ना purchase बताएगा तो sale निकाले ना यह आपने class 11 में ही बनाया है depreciation में बनाया asset account इतर opening balance फिर depth लगता था बिख जाता था closing balance वो ही तो बात है खरीदते थे तो इधर लिख देते थे वो ही same account है यह अब इसकी items कहां कहां पे जाती है इस account में से चीज़े कहां कहां पे जाएंगी देखो सबसे पहले इसका clarity से screenshot लेलना फिर मैं बता दूँगा करना क्या है अब देखो यह जो balances है यह balances कहीं नहीं जाते balance यहीं पे आते हैं बस opening closing बात खतम उसके बाद चीज़े जाती है देखो जैसे depreciation प्लस हो जाता है ठीक है यह नहीं है पैसा आया तो प्लस हो जाएगा ठीक है loss on sale of asset यह भी operating में add किया था है नहीं किया था तो यह भी operating में प्लस होता है यह चीज़े हम कल पढ़ चुके है loss on sale of asset और depreciation याद है यह तो investing का पार्ट है obviously आपने माल asset जो है वो बेचा है तो पैसा आया positive में खरीदा तो यह भी कहां पे यह भी investing का पार्ट है investing में ही minus में sir minus में क्यों minus में इसलिए क्योंकि खरीदा तो पैसा गया ना है ना तो इस तरीके से यह आपका asset account बनता है पहले तो आपको यह बनाना आ चाहिए अब क्या होता है एक note लिखो एक note लिख लो if along with balances of asset balances of accumulated depreciation is also given अगर आपको asset का balance तो यह उपर दिये यह था asset के balance के साथ accumulated depreciation का balance भी given हो accumulated depreciation को कई बार provision for depreciation के नाम से भी देता है तो accumulated debt बोल दो या फिर provision for depreciation बोल दो तो अगर आपको accumulated debt या provision for debt का balance भी given हो तो आपको क्या करना है इस case में इस case में आप यहाँ पर लिखना two accounts are prepared कितने accounts बनते हैं दो account बनते हैं number one asset का account वो जो हमने उपर बनाना है और दूसरा accumulated depreciation का account तो इस बार कितने account बनेंगे दो account बनेंगे कौन कौन सा asset का account और accumulated debt का account ठीक है इसको note down कर लिया अब देखो कैसे बनेंगे सर दो account एक हम यह asset का account बना देंगे और एक हम यहाँ पर accumulated debt का account बना देंगे यह हो गया asset account यह हो गया accumulated depreciation का account ठीक है अब याद रखोगी यह liability है यह asset है तो यहाँ पर हमारे पास इदर opening balance आता है assets का opening balance debit में आता है liability का opening balance credit में आता है तो इसका opening balance इदर आएगा buy balance brought down closing इदर two balance carried down इसका closing इदर two balance carried down सबसे पहले तो हमने opening और closing balances लिख दिए ठीक है opening balance भी लिख दिए और closing balance भी लिख दिए अब क्या नया है क्या नया है sir अगर provision for debt का balance या accumulated debt का balance दिया है न तो यह जो आपने current year का debt यह जो current year का debt आपने यहाँ पे लगाया था asset account में अगर accumulated debt है तो यहाँ नहीं लगेगा ठीक है यह depreciation कहा लगता है class 11 में सीखा तागी इस अकाउंट में लगता है फिर वो यहाँ लगता है by depreciation यह कौन से साल का debt होता है current year का current year का debt आपने यहाँ लगा दिया अब current year का debt अगर आपने यहाँ लगा दिया तो आपके पास फिर यहाँ से value निकल के आती है accumulated debt की इसको हम asset account में transfer करते हैं इसको क्या बोलते हैं हम accumulated debt यह accumulated debt क्या होता है usually sir जब machine आप sale कर रहे होते हो तो उस machine का पूरी जिन्दगी का depreciation होता है जो हम यहाँ पे निकालते हैं यह आपके पास balance में निकल के आएगा यह सबसे important है अब आपको question ध्यान से पढ़ना है कि मुझे question में क्या given है अगर जो machinery बिक रही है उसका accumulated debt given हुआ तो यहाँ लिख देंगे फिर आप यह balance में निकाल लोगे लेकिन अगर current year का debt given हुआ तो यह balance में निकलेगा मतलब इन दोनों में से कुछ एक balance में निकलेगा यह पता होना चाहिए आपको ठीक है तो opening closing यह current year का debt यह balance में निकाल दो अब यह जो balance में निकाला ना अपने यह as it is उपर पहुचा दो by accumulated depreciation के नाम से अभी तक depreciation आ रहा था अब debt नहीं आएगा asset account में accumulated debt आएगा जो आपने निकाला है बाकी सब सेम है by bank sale और by statement of P&L loss यह loss है ठीक है जी इधर क्या आता है to bank purchase यह balance में निकालते हो usually ठीक है तो sir balance में क्या-क्या निकलता है फिर से वोई बात balance में यह यह निकलेगा purchase यह यह निकलेगा sale इन दोनों में से एक ही balance में निकलता है ठीक है यह नहीं है सर इसकी posting करवाद हो note करते चलो भी question करा हो ना clarity आ जाएगी फिर से posting अगर करनी हो तो यह जो balance है balance कहीं निकलता है ठीक है जी balance कहीं निकलता है accumulated debt already दो जगा आ चुका है एक value यह आ गई एक value यह भी कहीं नहीं जाएगा depreciation आपको पता है operating activity में add हो जाता है loss भी operating activity में add हो जाता है sale investing activity में add हो जाता है purchase investing activity में ही minus हो जाता है तो देखो इस प्रकार से यह सारी चीजों की posting होती है जब हमें asset का account बनाना हो ठीक है इस investing activity में major आपको यही चीज़ सीखनी है कि asset account किस प्रकार से बनता है सही हो गया न यह ऐसे आपके बाद adjustment लिखावा जाएगा ऐसी तरीके से आपको question करने को बोलेगा तो चलो फटावट से आपको questions कराता हूँ पहले इसका screenshot ले लो और आपको as such कोई problem नहीं आने वाली कौन सी activity में investing activity में ठीक है जी आईए अब questions की तरफ चलते तो शुरू करते हैं आप questions के साथ सबसे पहला question जो हमने यहाँ पे लिखा है वो क्या है कि एक building का value given है देखो ध्यान से देखो सिर्फ building का value है opening और closing building के balances है यानि एक asset के balances है साथ में कोई भी accumulated debt के balances नहीं है अगर accumulated debt के balances नहीं है तो एक ये account बनता है मेरे आपको सिखाया है अगर सिर्फ normal balances हो तो ऐसा एक asset account बन जाता है opening, closing, depreciation, sale, loss और purchase आ जाता है लेकिन अगर accumulated debt के balances भी हो तो फिर दो account बनते हैं तो अभी फिलाल तो एक ही balances है तो account भी कितना बनेंगे एक ही बनेगा ठीक है चलो बना के देखते हैं ये हमें फिलाल data given है आ रहे हैं वी आर प्रिपेरिंग बिल्डिंग अकाउंट ओक्याजी सबसे पहले तुम्हें पता होना चाहिए कि opening कितना और closing कितना भाई शुरू में 6 लाक last में 750 6 लाक बहुत सारे बच्चे फिर comment कर देते हैं सर आप हिंदी में मत बोला करो क्यों भाई गलत बात है न हमारी मातर भाषा हिंदी मैं दोनों में बोला करूँगा ठीक है न 6 लाक 6 लाक 750 शाट लाक पचास अजार 6 लाक and 750 ठीक हो गया जी आपको पता चल गया कि शुरू में और लास्ट में ये बैलेंस हैं अब ध्यान से देखना एक बिल्डिंग है costing 1 लाक रुपीज मेरे पास बिल्डिंग 6 लाक की थी इसमें से कोई पार्ट जिसका cost 1 लाक रुपे है यानि मेरे पास ये मैंने 1 लाक रुपे की ली थी इस वारी बिल्डिंग पे accumulated debt accumulated debt का मतलब होता है इसकी पूरी जिन्दगी का यानि शुरू से लेके अभी तक का इस 1 लाक पे कितना debt लग चुका है 30,000 ठीक है शुरू से अभी तक का कितना debt लग चुका है 30,000 अगर 1 लाक पे आज तक 30,000 का debt लग चुका है तो इसकी आज की value कितनी है इसकी आज की value है सर 70,000 आज से समझे ना 1 लाक की लिए थी accumulated debt का मतलब इस पे पूरी जिन्दगी का अभी तक का debt कितना 30,000 तो आज की value 70 है आगर लिखा भाए it was sold for 60,000 कितने की बिग गई 60,000 रुपे की बिग गई तो देखो सबसे पहले क्या है यहाँ पर आप सबसे पहले लिखो by bank जो sale है कितने की बिगी 60,000 रुपीज की ठीक है अब जो accumulated depreciation है उसका कोई role नहीं है यहाँ पर क्योंकि जब एक account बनता है single account बनता है तो बस हमें current year का depreciation लिखना होता है देखो मैंने आपको यहाँ पर बता है हमें सिर्फ कौन सर depreciation लिखना होता है current year का accumulated नहीं पुरी जिंदी का नहीं सिर्फ current year का debt लिखना होता है तो अगर single account बनता है तो उस scenario में अगर आपको accumulated debt दिया है न तो वो बस profit या loss निकालने के लिए दिया है और कुछ नहीं ठीक है sir profit या loss कैसा देखो 1 lakh rupees का value था 30 का debt लगा आज की debt पे 70,000 value हो गया कितने की बीकी 60 में 70 वाली building 60 में बेच दी 10,000 का loss है या नहीं है 70 वाली अगर 60 में बीकी तो 10 का loss अब उसको यहाँ लिखेंगे by statement of P&L जो loss हुआ है कितना loss हुआ 10,000 rupees का loss हो गया ठीक है जी यहाँ तक यही काम था अब current year का debt given है depreciation for the year ended 31st March 16 इस साल का debt जो है वो है 50,000 वो लिखेंगे by depreciation 50,000 rupees 50,000 rupees का depreciation आ गया ठीक है अब क्या करना है मुझे अब पर्चेज निकालो balance में सब कुछ लिख दिया 750 और 58,000,000 870 आ गया तो 870 दर का total है 870-6,000,000 270 की मैंने machine और खरी दिया यानि की यह मेरे पास 2 bank क्या value आई पर्चेज यह हमारे पास पर्चेज निकल के आ गया तो अगर हमें अब cash flow from investing activity बनाना हुआ तो हम बनाएंगे यहाँ पर यहाँ डाल देंगे cash flow from investing activity अब मैंने आपको बताया है balance तो कहीं नहीं आते पर्चेज अगर आपने building खरी दिया है तो investing में जाएगा पर्चेज of building पैसा गया 2,70,000 रुपीज तो माइनस में लिख दे न ठीक है या नहीं है अच्छा जी उसके बाद sale यहाँ पर आएगा sale of building पैसा आया 60,000 रुपीज positive में loss जो है वो यहाँ पर नहीं जाएगा loss operating में सब सूपर प्लस होगा depreciation भी operating में सब सूपर प्लस होगा तो इन दोनों का investing activity से को लिख दे नहीं है तो investing activity में यह है फिलाल आपका answer 270 minus का है और 60 positive का है तो 2,10,000 रुपीज आपका negative में आ जाएगा जब भी answer negative में आए तो उसको cash flow नहीं बोलते cash used बोलते cash used in investing activity आप इस तरीके से 2,10,000 रुपीज नेगिटिव दिखा देंगे इस तरीके से आपको question करना होता है screenshot ले लो जल्दी से फटावट से note down करना है तो note down करना है तो screenshot लेना है तो screenshot ले लो फटाफट हो गया जी अब चलते हैं एक अगले सवाल की तरफ देखो जी question की framing देखो क्या given है हमें इस बार मुझे machine के balances भी है opening closing और accumulated debt के balances भी है opening closing यानि 2 balances दिए हैं 2 balances दिए हैं तो sir कितने account दो account ठीक है चलो बनाओ machine भी है और accumulated debt भी है तो 2 account बनेंगे छोटा बना दू थोड़ा सा इधर machine बना लेते हैं ये तो हो गया हमारा machine account और इधर हम बना देते हैं accumulated debt ये हो गया accumulated depreciation का account ठीक है अच्छा अब यहाँ पर opening balance balance brought down my balance carried down closing balance accumulated debt का opening इधर buy balance brought down to balance carried down सबसे पहला काम ये balances लिखना होता है ठीक है ये balances cash flow में जाती नहीं है कहीं पर भी आप account में लिखो 5 lakh 6 lakh तो machine का है 5 lakh 6 lakh ये तो machine का हो गया accumulated debt का 164 और 180 ठीक है 164 1 lakh 64,000 रवी यहां opening आ गया और 180 आपका closing आ गया ये काम हो गया अब मैंने आपको बताया था कि अब जो current year का depreciation है वो यहां नहीं लगेगा यहां लगेगा इस account में लगेगा ठीक है ना अब adjustment बढ़ते हैं during the year एक machine costing 1 lakh लो जी एक machine जिसका cost कितना है 1 lakh रुपे की machine है जिस पे accumulated debt 44 है current year का debt given नहीं है कौन सा debt given है accumulated यानि 1 lakh की machine थी जिस पे आज तक 44 का debt लगा है value कितना बचा 44 का debt लग गया तो 56 इसकी आज की value है 56 इसकी आज की value है ठीक है लेकिन उससे भी पहले accumulated debt given है तो यहां पे लिख दो ना इधर लिख दो to machine के नाम से जब भी accumulated debt given हो तो उसको हमेशा यहां पे लिखते है मैंने आपको जब सिखाया था तो बताया था कि या यह given होगा या debt given होगा debt given होगा तो यह balance में निकाल देना यह given होगा तो current year का debt balance में निकाल देना अभी फिलाल हमें यह given है इस question में 44,000 तो आपका यहां पे by depreciation जो यह current year का है यह balance में आ जाएगा यह balance में आ जाएगा ठीक है 180 plus 44 224 224 minus 164 74, 84, 94 204, 14, 224 60,000 यह आपका balance में निकल के आ गया current year का depreciation ठीक हो गया अब देखो ज़रा 56 इसकी value दी 56 वाली 30 में बेच दी sold for 30,000 56 वाला part अगर आप 30 में बेच रहे हो तो loss कितना हो रहा है 26 का loss हो रहा है या नहीं हो रहा है अगर 56 वाली machine आप 30,000 में बेच रहे हो तो 26 का loss है यार साफ साफ है ना तो इस scenario में अब क्या करना है देखो accumulated depreciation ये 44 इसको as it is इदर ले आओ यहीं से निकल के इदर आता है ठीक है by statement of P&L जो आपका loss हुआ loss कितना हुआ जी loss हुआ 26,000 रुपीस का ठीक है बस सब कुछ भर दिया हमने very simple आपको बस ये पता होना चाहिए कि single account जब बनाते है only asset का account तो हमाँ accumulated debt का कोई काम नहीं होता हमाँ current year का debt चाहिए लेकिन अगर accumulated debt है तो अगर ये debt given होगा तो ये निकालो ये given होगा तो ये निकालो और इसको as it is यहाँ लेके आओ अब purchase निकालो 2 bank अब देखना है मुझे purchase कितना है ये balance में निकलेगी 6 lakh और 1 lakh 7 lakh 7 lakh minus 5 2 lakh rupees की आपकी purchase आदेगी ठीक है या नहीं है ये आपको पता होना चाहिए इस तरीके से ये account बनते है इनका role यही है अब अगर मुझे सर इसकी investing activity का cash flow बनाना है तो कैसे बनेगा बनाओ जी cash flow from investing activity आओ जी सबसे पहले balance कहीं नहीं जाने ओके P&L accumulated debt कहीं नहीं जाना P&L operating activity में जाएगा कौनसे activity जाएगा operating में plus होगा ये sale और ये purchase ये दोनों आएंगे या पर sale of machine and purchase of machine ठीक है sale of machine जितने का भी का 30,000 रुपे आपको मिल गए purchase of machine 2,000,000 रुपे का अपने machine खरीदा है ये negative में आ गया तो ये operating में जाएगा ये भी post कर दिया ये भी post कर दिया अब इसमें आजो accuracy debt कहीं post नहीं हो न क्योंकि ये इदर आ चुका है balance कहीं post नहीं होगा ये भी का जाएगा operating में plus होगा तो operating में दो चीज़े plus होगी और investing में ये दो चीज़े आएगी ठीक है हमें फिलार investing बनाना था तो investing हमारा 1,70,000 रुपीज negative का मतलब cash used in investing activity ठीक हो गया तो इस प्रकार से हम investing activity के questions करते हैं मैं आपको अभी बहुत सारे questions कराऊंगा comprehensive जब बड़ा question कराऊंगा but basics आपको clear हो गए होंगे hopefully आज के इस वीडियो में काफी important वीडियो था और आपको मैंने operating वाला भी कल पूरा पार्ट करा जे था investing वाला भी पार्ट हमने इस वीडियो में पूरा करा है अब चलते हैं financing वाले पार्ट की तरफ next video में और फिर हम चलेंगे बस comprehensive questions की तरफ cash flow आपका खतम हो चाएगा यही सब पढ़ना है cash flow statement में thank you so much everyone video को share जरूर करना so that बच्चे पढ़ाएं अक्षे से और like करना मत बूलना यार thank you take care bye bye कि अपको कि झालेंगे से दिरूर करना यहीं आपका करना है जरूर को जरूर करना है